अपना गाउं कनेक्शन है ये है गाउं रेडियो गाउं कनेक्शन की पेशकश नमस्कार तारीख 14 गुबर दिन शनिवार ये गाउं कनेक्शन का पॉडकास्ट इस हफते खास है गाउं कनेक्शन के इस पॉडकास्ट में आज बात करेंगे उत्तर प्रदेश के किसानों को किन-किन पैदावार के लिए राज्य सरकार मदद देगी बारिश के बाद देश के कई गाउं में तेजी से फैलते बुखार और मौत पर क्या है गाउं कनेक्शन की ग्राउंड रिपोर्ट और दुनिया भर की महिलाओं में क्यों बढ़ रहा है स्तन्क कैंसर सबसे पहले बात अच्छी खबर से गेहु सरसो जैसी रभी फसलों की अच्छी पैदावार के लिए उत्तर प्रदेश सरकार किसानों की मदद करेगी प्रदेश में रभी फसलों की बंपर उत्पादन की तयारी चल रही है प्रदेश सरकार ने इस बार बुवाई छट्रपल के साथ ही उत्पादन बढ़ानी की तयारी की है। राज सरकार ने खरीफ फसलों जैसे धान, मक्का, बाजरा, जुआर की खरीद के साथ ही रभी सीजन में खाद्यान और तिलहनी फसलों का उत्पादन बढ़ाने के लिए रणनीत तर्यार कर ली है। किसानों के खेतों से अधिक उत्पादन लेने और आय बढ़ाने के लिए किसानों को नई तकनीक बताई जाएगी। किसानों के अधिक उत्पादन के समय बिजली की आपूर्ती, नहरों में रोस्टर के अनुसार पानी और सरकारी नलकूपों को चालू रखा जाए। किसानों के बाते सामने आई। गाउं के लोग इसके लिए रुके हुए पानी के तालाबों और गंदी नालियों को जिम्मेदार मानते हैं। प्रदेश के स्वास्त विभाग का कहना है कि सभी जिलों में मच्छुरों से निपटने के इंतजाम कर दिये गए हैं और हालात काबू में हैं। गोवा में अंदादुन बनती इमारतों के नाम पर वनों के कटने और उनके खत्म होती हर्याली ने शहरों के योजनाकार और परियावरन विदों की चिंता बढ़ा दी है। उनका कहना है कि अगर इसे तुरंत नहीं रोका गया तो परियावरन के लिहाज से संबेदन शील छेत्र पूरी तरह खत्म हो जाएंगे। इसके लिए जरूरी है कि जाच और संतुलन पर कड़ाई से काम किया जाए। गोवा के गाउं तक में सडक, इमारत और बुनियादी धाचे के मकसद से तेजी से निर्मान का काम चल रहा है। इस राज में घर की चाह रखने वालों की बरती तादाद, जहां प्राइवेट बिल्डरों के लिए मुनाफे का सौधा है, वही परियावरन के लिए एक बड खो रहे हैं। अगर समय रहते इस पर लगाम नहीं लगी तो इसका हाल भी उत्तरा खंड जैसा हो जाएगा। इस तन कैंसर दुनिया भर में महिलाओं की मौतों का एक प्रमुख कारण है। इस बीमारी के आकलों में लगातार इजाफा हो रहा है जो चिंता की बात है। चि महिने को स्तन कैंसर जागरुकता महा के रूप में मनाया जाता है। वहीं 13 अक्टूबर को स्तन कैंसर जागरुकता दिवस के रूप में मनाया जाता है। नेशनल ब्रेस्ट कैंसर अवेडनेस मंत के शुरुवाद 1985 में होई थी। ग्लोबकॉम 2020 की एक रिपोर्ट के अनुस कित्सक मानते हैं कि बदलती जीवन शयली और तनाव का अस्तर काफी हद तक स्तन कैंसर के लिए जिम्यदार है। वसायत उत्पादों का अधिक सेवन करियोर को प्राथमित्ता देने के कारण लड़कियों के विवाह और पहले बच्चे को जन्म देने की ओसत आयू 25 से 30 वर्स होने तथा बच्चे को इस्तन पान ना कराने के कारण भारत में हर साल इस्तन कैंसर के आकड़े बढ़ते जा रह बिना डॉक्टर की सलाह के हॉर्मोन्स का सेवन, धुम्डपान और शुराप का सेवन करने वाली महिलाओं में इसका खत्रा काफी हद तक बढ़ जाता है गाउं कनेक्शन के पॉड़कास्ट इस हबते खास में आज इतना ही, नमस्कार यह है गाउं रेडियो, गाउं कनेक्शन की पेशकष हम भाउं के क्शन ठोप तक बढ़ जाओंगे तक बढ़ जाँ